नमस्का इस वीडियो में हम साम्प्रदाइक्ता की कुछ अद्भुत और अनोखे पक्षों के पारे में हम चर्चा करेंगे आईए इस चर्चा की सुरुवात करते हैं एक छोटी सी कहानी से एक छोटी सी कथा से आप सभी लोग इस विड्द्वन्स की घट्ना को जानते हैं उस विड्द्वन्स के पीछे बहुत बड़ी saktiया काम कर रही थी उस विड्द्वन्स के बाद बहुत बड़ी saktiयों ने अपना किनावना खेल खेला लेकिन उन सबसे अपार्ट दूर रहके एक हिंदू फैमिली रहती थे उस बाबरी मस्जिद के दो दिन पहले उनका बेटा गाया बोजाता है पूरे देश में दंगों का माहौल था चारो तरफ दंगा हो रहा था, लोग मारे जा रहा थे हिंदू, मुस्लिम कम्यूनिटीज के बीच ऐसा पास्विक वैमनश्व आ गया था इस आयत सामाने पुरिष्टितियों में उसकी कलपना भी कोई न करे वहीं जो अपजाल भाई और रमेश साथ बैठके चाय पानी प्लिया करते थे देश की गपसप और तास के पत्ती एक साथ खेलते थे, आज एक दूसरी के खिलाब गड़ा से लिखे चले थे और जितने गड़ा से चलते थे उससे ज़्यादा अपवाय चलती थी खैर दंगा उस हिंदू फैमिली के घर भी आ गया, बेटा तो कोई चुगा था और इस तरह के चोटी-पटी घटनाओं से वहाँ हिंदूस बहुत संखिक थे, उन्होंने भी मुसल्मानों के खिलाब अपना मात पीट और वगएरा जो दंगों में होता है करना सुरू करती है उनके पड़ोस में एक मुसलिम फैमिली रहते थी उन लोगों ने अपने बेटे के खोने के बावजुद भी उसमें मुसलिम फैमिली को सेल्टर दिया और सेल्टर देने के उकरांथ उसे अपने दामात का चाचा बताते हुए दंगाईयों से बचाए दंगा खत्म हुआ बावरी मस्जिद का ध्वन्स हुआ उनका बेटा कुछ दिन बार लोटाता है पता चलता है कि उनका बेटा बावरी मस्जिद गिराने वाले कुछ अहम किरदारों में से एक था और वहां जाके बहुत विजयद्वनी के साथ अपने उपलब्दियों को सुना रहा था इस स्टोरी से दो बाते इंफर की जाती है दो बाते आप समझ सकते है एक जो हम सबको बताया जाता है कि सामप्रदाइकता या सामप्रदाइक दंगा दो समुदाएं दो धर्म के आपने हितों को बढ़ाने के लिए संगर्ज करते हैं उनको खिलाफ हिंसा करते हैं यह उड़त्या गलत है आप देख रहे हैं कि एक फेमिली के ही सारे सरदस्यों में से कोई शामप्रदाइक पहलूं से प्रभावित हो सकता है कोई नहीं हो सकता है जैसा कि इस केस में बेटा कमिनल पावर्स के अधीन आ गया था जैकि बाकी फेमिली नहीं आई थी दूसरा कि common people of both communities have come to each other's rescue during riots जब दंगे होते हैं तो आम लोग जो होते हैं एक दूसरे के बचाओं में भी सामने आते हैं वहां सिर्फ प्रसासन काफी नहीं रहती है जनता ही एक दूसरे को बचाती है तो यह एक interesting fact है यह मान लेना कि दो communities दो दर्म एक दूसरे के दूस्मन है यह आप कहीं किसी के political propaganda या जो भी है secular issues को आप एक तरह से गुलाम बन जा रहे हैं उन आइडियास के तो इस weird fact को जानते हुए कि कोई भी दर्म एक दूसरे का कभी विरोधी नहीं होता और लोग हर दंगे में एक दूसरे का साथ देके यह दर्सा दिये हैं कि मानवता और लोगों की जीवन के सामानी सुक्सुग्दाएं ज्यादा महत्व पोड़ें बनिस्वत किसी धर्म संप्रदाय समुदाय या ज्याती के Second interesting fact उससे पहले भी हम आप लोगों के दिमाग पर थोड़ा सा जोड़ डालने के लिए बोलेंगे आप लियात करिए कुछ दंगों की हाल फिलहाल में कहां कहां हुए बुलंसर मेरट मौव सहारनपूर मुझभर पूर मुझभर नगर वगयर वगयर तमाम अर्बन सेंटर्स की नामा को याता आते हैं जो प्रमुक्ष नगर रहे हैं वहीं दंगे होते हैं ऐसा क्यों आमतोर पर दर्साय जाता है कि दंगे जो है या संप्रदायवाद जो है दो संप्रदाय जो धर्म दो जातियों के बीच होने वाला एक तरह हैं कि यह दर्म हो जाती है सिर्फ नगरों में लाती है कि लेकिन सब्राइजिंगली आप देखेंगे कि जो है हमारे 98 पर से 50 कि सहर में हुए हैं या उस सहर से इक गांव में हुए है गांव में महार्स दो प्रतिसा दंगे होते हैं और अब तो अपने शेत्र के अनुबहों से म भी आमतर पर क्यों होते हुए इन फैक्ट कोई क्रिमिनर या पॉलिटिकल इंफ्लिएंस रखने वाला अब्यक्ति उस गाउं में बसता है और उस सहर की आइडियोलेजी को लाकर अपने गाउं में जब इंप्लिमेंट करने की कोसिस करता है तो दंगे होते हैं अधेर्वाइज गाउं के रूरल और रस्टिक पिपल के अंदर टॉलरेंस बहुत ज़्यादा समझ बहुत ज़्यादा है इंफैक्ट होता क्या है कि जब आपके आर्तिक समृद्धी बढ़ती है आपकी बैचारिक समृद्धी बढ़ती है तब आपके अंदर इगो अहम का भ करना चाहते हैं है दूसरा है कि जो सहर होते हैं उसामझाये भूत होती आगाउन पोर इस सदियां से या पीडियों से रहते रहते जीवन जीने की इक कला एक्साइलिए उनके बीच डिवलप होती है लेकिन आपके सहरों के बीच नहीं समस्या इस तनाव के माहौल में लोगों में एक गबराहत ज़ादा होती है इस कारण से अपनी घबराहत का कारण स्वैब या नगर को मानने के बजाएं किसी दूसरी कास्ट किसी दूसरी क्रीट को मानना ज़ादा सांथ पाते हैं और वो जो मानें उनसे पहले कोई political benefit के लिए social benefit के लिए उनको मनवाता है इन मुद्दों को बार-बार करके highlight किया जाता है कि come on see आपकी जो समस्याएं हैं वो इस कारण से उस समंदाय के दूसरे समंदाय के लोगों ने इन resources पे ज्यादा कबजा कर लिया है इसलिए आप समझ्चा में हैं यह दो interesting facts आपके सामने आये एक third fact हम लेके आएंगे कि आप देख रहे हैं अभी जो सहरों की चर्चा हमने की अच्छा में एक चीज और important बोल देना चाहेंगे cities में रहने वाला जो lower class या lower middle class है यह जो सामपरदाइक चीजे होती हैं उसमें उसका weight बड़ा बढ़ जाता है आमतर पे तो वह महीने का जीवन यापन करने वाला कमाने खाने वाला आदमी उसको कौन करता है दूसरा की वह छोटे मुटे जो रैली जुलूस से related करता है उसमें वह असीम center stage को पाके असीम गरिमा कान को करता है उसकी funding भी कहीं से हो जाती है कहीं से पावर सपोर्ट भी हो जाता है बड़ो बड़े बड़े संब्रांत तथा कती संब्रांत लों साथ बैठने बोलने का मौका मिल जाता है इस तरह संप्रदाइक तंगे करने वाले जो lower lower middle class के लोग हैं इनका participation आप देखेंगे सबसे ज्यादा रहता है क्यों क्योंकि इनको एक reputation मिल जाता है और जो एकदम lower poor class के लोग हैं उनको करें करें लूट पार्ट करने अपनी material gains जो नहीं पा पा रहे हैं उसको पाने का मौका मिल जाता है साथ ही जो frustration जो गुसा है उसको निकालने का भी मौका मिलता है इस कारण से आप देखेंगे एक अजीब सी दंगों की मानसिक्ता होती है और जो एकदम upper class है वो अपने political benefit के लिए तो बहुत सारी सामपरदाइक बाते करता है लेंक कल कोई बहुत कथि नहीं है आपके लिए देखना कि जो एक दल का कोई भी नहीं था जो दूसरे दल के खिलाब सामपरदाइक बाते कर रहा है कल उसके बेटे की साधी में भोज काते हुए नज़रा है तो यह उपर की जो डायर्की होती है इन विचारों में वो कभी भी संपरदाइकता का समर्थर नहीं करते हैं लें विचारों में करते हैं जोकि उनका कोई ने कोई राजनीतिक आर्थिक या कोई किसी प्रकार का हित्स सदता है यही कारड है कि जो भी शांप्रदाइक दंगे होते हैं 99% वह किसी ने किसी सेक्विलर रीजन से होते हैं मुलब कि कोई नो कोई धर्म रिपक्ष कारड हो सकता है जैसे कि इउटीजी हो गया या फिर भूमी विवाद हो गया या फिर कोई भी छोटा मुटा सेक्विलर रीजन जिसका धर्म से कुछ नहीं लेना देना है लेकि उसी समस्या को धानमिक रूप देते हुए धानमिक उन्माद देते हुए आगे बढ़ा दिया जाता है दो एक और इसका इंपोर्टेंट ऐसस्पेक्ट है कि दीखिए जो है इसे फिल्फिंक होता है यह यह जो फीलिंग होती बहौना बहूती है उस बहौना को एक्टिवेटॅ कर दिया जाता है साइटिम तभी कमरूनलिजम जन्म लेता है संप्रधारिक्त्र जन्म लेती है जितना भी political parties है उनके जिस party पास जितना कम ideology होगा वो identity politics उतना ज़्यादा चिलेगी उतना ज़्यादा संप्रदाइक्दा के पक्ष में जाएगी कोई भी आप देखेंगे communist party जनरली communalism को नहीं support करेगी lack of ideology हमेशा देखी जाती है जो लोग communalism को promote करते है कि एक और और लास्ट इंट्रेस्टिंग पॉइंट हम आप लोगों के सामने रखेंगे कि जो हमारे non-resident Indians हैं कहीं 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 वह भी बहुत बड़े supporter होते हैं कमिनलीजम के अब यह आपको थोड़ा समझना होगा क्यों इनराइज अप्रूटेट इंडियन से किसी दूसरी कंट्री में किसी दूसरी सुसाइटी में जाकर हो रहा है उस सुसाइटी में उनको हमेशा equality की भावना नहीं मिलेगी हमेशा अधरनिस से देखा जाएगा उस अधरनिस से वह निजात पाने के लिए अपनी इनराइज प्रमोट करने के लिए वह हर प्रकार के अपने साधन संसाधन का उप्योग करते हैं इससे उनको एक सैटिसफैक्शन मिलता है और कहीं ने कहीं उनका एक एजेंडा सेट होता है अब देखिए जो ल्टीटी था तमिल नाडू का लिवरेशन टाइगर्स अब तमिल एलाव ल्टीटीए उसको यूज डोनेशन्स आते थे जो तमिल नॉन रेजिडेंट्स थे तो हर जगा के कुछ तरह के मूवमेंट्स इसको एनराइस का सपोर्ट एक तरह से मिलता रहता है यह सब कुछ इंट्रेस्टिंग और वियर्ड पॉइंट्स थे कमें लेक्जम के बीच जो आप लोग सायद ध्यान ना दे पाएं लेकिन अब से जब भी कोई सांपरदाइक दमगा होगा उसमें आप लोग देखेंगे तो आपको असपस टूप से यह बाते हैं ज्यादा आपके अंडरस्टेंडिंग को बढ़ाएं ओकी थैंक्यू